जोहार साथियों, झारखंड के साथ ही साथ नेशनल लेवल के इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कशन में आज डिस्कस करने वाले हैं 11 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कौन-कौन से एग्जाम रेलिवेंट Current Affairs रहे जो आपके झारखंड के एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग झारखंड के साथ ही साथ नेशनल लेवल के भी सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs की डिस्कशन कर लेंगे जो भी एग्जाम रेलिवेंट है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में झारखंड सरकार के द्वारा जो है मनरेगा में भ्रष्टाचार के जो केस आ रहे थे उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए कितने लोकपालों की नियुक्ति की जाएगी? तो ध्यान रखिएगा, झारखंड सरकार द्वारा टोटल 5 जिलों में लोकपालों की नियुक्ति की जानी है, क्योंकि पहले से ही 19 जिलों में लोकपालों की नियुक्ति की जा चुकी है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 5। ये 5 जिले होंगे कौन कौन? ये 5 जिले होंगे गुमला, चतरा, लोहरदगा और इसके साथ ही साथ जामताड़ा और सरायकेला खरसावां। ये जो 5 जिले हैं यहाँ पे जो है लोकपालों की नियुक्ति की जाएगी, क्योंकि यहाँ पे मनरेगा संबंधी जो गड़बड़ियाँ हैं वो सामने निकल कर आ रही थी और सरकारी कर्मचारी भी इसमें भ्रष्टाचार में लिप्त पाए जा रहे थे, इसलिए लोकपालों की नियुक्ति की जाएगी। अब थोड़ा सा भारत में बात करते हैं लोकपाल या लोकायुक्त के बारे में। तो ध्यान रखिए, भारत में जो लोकपाल विधेयक है, जो लोकपाल विधेयक है वो 2011 में लाया गया था और ये कानून बना था कब? तो 2014 में इसे लागू किया गया था पूरे भारत में। ध्यान रखिएगा, 2014 में ही जो है पहली बार लोकपाल की नियुक्ति की गई थी और उसमें थे पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है। और वर्तमान में जो आपके लोकपाल हैं भारत के वो हैं कौन? तो पी के मोहंती, मतलब कि प्रदीप कुमार मोहंती। तो पहले कौन थे? पिनाकी चंद्र घोष थे और अभी वर्तमान में कौन है? तो अभी वर्तमान में है प्रदीप कुमार मोहंती, मतलब पी के मोहंती। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और इसमें एक बार अमेंडमेंट किया गया है इस बिल में 2016 में, तो ये भी ध्यान रखिएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, कृषि वैज्ञानिकों की वार्षिक क्षेत्रीय कार्यशाला का आयोजन रामकृष्ण मिशन सभागार में 8 से 10 जुलाई को किया गया, ठीक है। यह सभागार कहाँ स्थित है? तो यह जो सभागार है यह रांची में स्थित है। जो रामकृष्ण मिशन इंस्टीट्यूशन है, मतलब कि संस्थान ही है पूरा, उसमें विभिन्न तरह के कोर्स भी कराए जाते हैं, ठीक है, शिक्षण के कार्य भी होते हैं। तो ये रांची में स्थित है, ध्यान रखिएगा। इस जो कार्यशाला आयोजित की गई इसमें जो इम्पोर्टेंट चर्चा थी वो आर्या योजना के ऊपर की गई। ये आर्या योजना क्या है? तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म अगर हम लोग देखेंगे तो आर्या योजना का फुल फॉर्म है attracting and retaining youth in agriculture, ठीक है। और इसे लागू कब किया गया था पूरे भारत में? तो ध्यान रखिएगा जुलाई 2015 में इसे लागू किया गया था। जुलाई 2015 में मोदी सरकार का एक इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव था और इसे बिहार से जो है शुरू किया गया था। क्या होता है इसमें? तो इसमें ध्यान रखिएगा, जो गांवों के युवा होते हैं वो क्या हो रहे हैं, अब खेती करना छोड़ रहे हैं और खेती करना छोड़ के वो शहरों की ओर दूसरे काम करने के लिए आ जा रहे हैं शहरों की ओर।
इस योजना के तहत ये किया जाएगा कि इन जो युवा हैं जो गांवों के, उनको खेती करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा ताकि बेहतर तरीके से जो है वो खेती करके अच्छा मुनाफा कमा सके और शहरों के ऊपर बोझ ना पड़े और साथ ही साथ खेती के क्षेत्र में भी विकास हो। तो इसी के लिए ये आर्य योजना जो है शुरू किया गया था 2015 में और इसे लागू किया जाएगा के वी के, मतलब कि कृषि विज्ञान केंद्र जो होते हैं इनके द्वारा। और ध्यान रखिएगा पूरे जो राज्य हैं, जितने भी राज्य हैं, सभी राज्य के एक के वी के को चुना गया था इसके लिए और उस एक के वी के को उस राज्य के किसी एक एरिया में काम करने के लिए बोला गया था। मतलब कि एक राज्य के एक के वी के मतलब कृषि विज्ञान केंद्र को इस योजना के तहत चुना गया था। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, धोनी इंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड के तहत बनने वाली पहली फिल्म किस भाषा में बनेगी? तो ध्यान रखिएगा ये जो पहली फिल्म है धोनी इंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड, मतलब हमारे जो माही भाई हैं, ठीक है, रांची के, तो इनकी पहली फिल्म आएगी आपका तमिल भाषा में। और तमिल भाषा में मूवी का नाम क्या होगा? लेट्स गेट मैरिड, ठीक है, लेट्स गेट मैरिड। तो इसको ध्यान रख लीजिएगा, पूछा जा सकता है इस तरह का क्वेश्चन, क्योंकि धोनी झारखंड से जुड़े हुए हैं और झारखंड में धोनी का इंपॉर्टेंस कितना है वो आप सभी को पता है। हाईएस्ट टैक्स पेयर है, झारखंड के सबसे ज़्यादा टैक्स देने वाले जो इंडिविजुअल पर्सन है, तो ध्यान रखिएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति 2020 को झारखंड में लागू करने वाला पहला विश्वविद्यालय कौन है? तो ध्यान रखिएगा पहला विश्वविद्यालय है रांची यूनिवर्सिटी, ठीक है। रांची यूनिवर्सिटी 2022-23 के सेशन में ही इसे रांची यूनिवर्सिटी ने लागू कर दिया था। चर्चा में क्यों आया अभी? क्योंकि डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी जो है रांची में, वो भी अब इस जो आपका सेशनल ईयर होगा इसमें इसे लागू करने जा रहा है नई शिक्षा नीति को। इसमें टोटल चार साल का ग्रेजुएशन हो जाएगा, ठीक है। तो ग्रेजुएशन टोटल चार साल के हो जाएंगे और अभी इसको डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी जो है रांची का, वो इसको लागू कर देगा। बात करते हैं थोड़ा सा आगे, तो ध्यान रखिएगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी के बारे में। तो इसको बनाया गया था अप्रैल 2017 में, 11 अप्रैल 2017 को जो रांची कॉलेज है, ध्यान रखिएगा रांची यूनिवर्सिटी नहीं, रांची कॉलेज, उसे श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी के रूप में बनाया गया था। और ये जो रांची कॉलेज है इसकी स्थापना काफ़ी पुरानी है, 1926 में इसकी स्थापना की गई थी इंटरमीडिएट कॉलेज के रूप में। और फिर इसमें जो है ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट जो कोर्सेस हैं वो 1946 में जोड़े गए थे। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और रांची यूनिवर्सिटी जब इसमें बना, कब बना रांची यूनिवर्सिटी? 12 जुलाई 1960 को जब बना, तो फिर ये जो है इसके अंतर्गत आ गया। बाद में इसे ऑटोनोमस का भी दर्जा मिल गया था, ठीक है, बाद में ये ऑटोनोमस कॉलेज बन गया था। और 2017 में फाइनली इसे रांची कॉलेज को ही अपग्रेड करके डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी भी बना दिया गया। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। बात करते हैं आगे, तो एक और यूनिवर्सिटी की चर्चा करते हैं, विनोद बिहारी महतो कोलांचल यूनिवर्सिटी। तो विनोद बिहारी महतो कोलांचल यूनिवर्सिटी की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका जो निर्माण है ये 2017 में हुआ था। तो आप लोगों ने देखा जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी है वो भी 2017 में, और जो कोयलांचल यूनिवर्सिटी है वो भी 2017 में ही बनाया गया था, ठीक है। और ये जो है धनबाद में है और इसके तहत छप्पन कॉलेज हैं। ये आपसे कोई पूछेगा नहीं, दस एक लाख से भी ज़्यादा स्टूडेंट है, ये भी कोई नहीं पूछेगा। तो बस ध्यान रखिएगा, कोयलांचल यूनिवर्सिटी है कहाँ, धनबाद में 2017 में बनाया गया था। बस इतना ही आप लोगों को ध्यान रखना है। और शहीद निर्मल महतो जो मेडिकल कॉलेज है वो कहाँ है, तो वो भी धनबाद में है। जो आपका पाटलिपुत्रा मेडिकल कॉलेज था उसी का नाम बदल दिया गया है, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, इंग्लिश भाषा के विकास के लिए रांची यूनिवर्सिटी द्वारा किस यूनिवर्सिटी के साथ एमओयू किया गया है? तो ध्यान रखिए, इसमें बहुत बड़ी मतलब कि इनिशिएटिव लेते हुए रांची जो यूनिवर्सिटी है, रांची यूनिवर्सिटी, इसने कैम्ब्रिज विश्व यूनिवर्सिटी के साथ जो है एमओयू किया है। और इसके तहत दो किताब भी लिखे गए हैं रांची यूनिवर्सिटी के लिए और रांची यूनिवर्सिटी के सिलेबस को ध्यान में रखते हुए। एक तो है आपका essential English for better communication, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ essential English for better communication, ठीक है। इसको लिखे हैं राजकुमार शर्मा, राजकुमार शर्मा। और एक और बुक लिखी गई है एक्सप्लोरिंग इंग्लिश एसेंट, ठीक है। तो ये जो बुक है ये भी लिखे गए हैं राजकुमार शर्मा के द्वारा, लेकिन ये जो बुक है ये रांची यूनिवर्सिटी में इंग्लिश के सिलेबस को ध्यान में रखकर लिखा गया है। और अब जो है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर इंग्लिश में बेहतर तरीके से शिक्षण कार्य और साथ ही साथ इंग्लिश को बेटर बनाने के लिए रांची यूनिवर्सिटी काम करेगा कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर। तो इस तरह के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, झारखंड का एक गांव है सुकरीगढ़ा। सुकरीगढ़ा गांव आभूषण बनाने के लिए जो है प्रसिद्ध है। यहाँ पर के जो आभूषण कारीगर हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं और अलग अलग झारखंड के जो पड़ोसी राज्य हैं यहाँ पर भी इनकी खूब चलती है, मतलब इनके जो टैलेंट है उनको निखारा जाता है और फिर जाके जो है दूसरे राज्यों में भी काम करते हैं। तो ध्यान रखिएगा, इनको स्फूर्ति योजना के द्वारा जो है सहायता पहुंचाया जा रहा है। तो ये जो स्फूर्ति योजना है ये क्या करता है, तो इनको सहायता देता है। आपको बताना है ये जो सुकरीगढ़ा गांव है ये किस जिले में है, तो ध्यान रखिएगा ये जो सुकरीगढ़ा गांव है ये रामगढ़ जिले में है। और स्फूर्ति योजना का फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखिएगा स्फूर्ति योजना का फुल फॉर्म है scheme for fund for regenerating traditional industries, ठीक है। ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज मतलब पहले के जो भी इंडस्ट्रीज थे ट्रेडिशनल, जैसे ज्वेलरी बनाने का, हथकरघा का, फिर आपका खादी के कपड़े बनाने का, इस तरह का जो काम है उसको फिर से जीवित करने के लिए ये जो योजना है ये शुरू की गई है। और ध्यान रखिएगा इसका नोडल जो एजेंसी है वो KVIC है। KVIC मतलब कि क्या है इसका फुल फॉर्म, तो खादी एवं विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन, ठीक है, KVIC। इसी के द्वारा जो है ये जो स्फूर्ति योजना है इसको पूरे देश में लागू किया जाता है और इसके तहत क्लस्टर डेवलपमेंट का जो काम है वो किया जाता है। क्लस्टर मतलब क्या होता है, एक ऐसा एरिया जहाँ पे उस खास तरह के काम को प्रमोट किया जाता है। और यहाँ के जो कारीगर हैं ये इतने फेमस है कि इन्होंने ताजमहल से लेके मंदिर वगैरह भी सोना चांदी के ये बनाते हैं। और इनके अनुसार जो है महिलाओं के टोटल 176 तरह के ज्वेलरी होते हैं, 176 तरह के ज्वेलरी होते हैं जो महिलाएं खासतौर से पहनती हैं। और ध्यान रखिएगा स्फूर्ति योजना के तहत यहाँ पे एक क्लस्टर जो बनाया जा रहा है ना, उसमें एक कंपनी है। कंपनी का नाम क्या है, तो ये कंपनी का नाम है स्वर्णकार शिल्पी औद्योगिक स्वावलंबी सहकारी समिति। ठीक है, तो जो सहकारी समिति है मतलब कि आपका जो कोऑर्डिनेशन से बनने वाली कंपनी है, उस कंपनी के तहत जो है इनको फंड भी दिया जा रहा है। अब तक इनको जो है लगभग चार करोड़ रुपए जो है फंड के रूप में दिए जा चुके हैं। तो काफ़ी ज़्यादा सहायता इनकी की जा रही है ताकि ये जो पुराने जितने भी काम होते हैं, ठीक है, ज्वेलरी से जुड़े हुए, उनको फिर से जीवंत कर सके और इस तरह की जो हमारे एक तरह की संस्कृति को बचाने में अपना योगदान जो है वो दे सकते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, रामगढ़ जिला। ठीक है, रामगढ़ जिला का सुकरीगढ़ा गांव। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है CIP central institute of psychiatry के द्वारा जो है नशा मुक्ति केंद्र चलाया जाता है। लगातार यहाँ पे नशा के रोगियों की वृद्धि हो रही है। यह वृद्धि कितने प्रतिशत तक बढ़ गई है, तो ध्यान रखिएगा चालीस प्रतिशत तक इनकी वृद्धि हो गई है, जो चिंता का विषय है एक तरह से झारखंड के लिए। क्यों चिंता का विषय है, क्योंकि लगातार जो है नशे के जो रोगी हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं और ये जो है नशा मुक्ति केंद्र में अब जा रहे हैं। तो इसका जो डेटा है वो काफ़ी ज़्यादा वेरी कर रहा है, हर साल इसमें जो है भारी वृद्धि देखी जा रही है। और डेटा के बारे में अगर हम लोग बात करें तो ध्यान रखिएगा 2021 में 1500 नए मरीज आए, ठीक है, 2022 में यही मरीज 2300 हो गए और अभी तक, ठीक है, 2023 तक, 2023 तक अभी तक मतलब कि अभी कौन सा महीना चल रहा है आपका, जुलाई चल रहा है ना, तो जुलाई तक लगभग 900 मरीज जो है वो आ चुके हैं। तो देख सकते हैं कितनी ज़्यादा जो है संख्या बढ़ रही है। और ध्यान रखिए रांची इससे सबसे ज़्यादा ग्रसित हो रहा है। और रांची में पहले माना जाता था कि ड्रग्स वगैरह नहीं मिलते हैं, लेकिन जैसे जैसे ये नाइट क्लब और ये सब का जो संस्कृति आ रहा है ना, इससे लगातार जो नशे का जो सेवन है वो बढ़ रहा है। अब तो रांची में ब्राउन शुगर इत्यादि भी सुनने में आ रहा है कि मिलने लगा है। तो ये काफ़ी चिंता का बात है और आने वाले दिनों में रांची हो सकता है इन ड्रगियोस्ट का जो है सबसे बड़ा हब भी बन सकता है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। और यहाँ पे ध्यान रख लीजिएगा जो सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ साइकेट्री है, ठीक है, ये आपका कांके में है, पागलखाना भी बोलते हैं, और इसकी स्थापना की गई थी रांची लुनाटिक असाइलम के रूप में, रांची लुनाटिक असाइलम के रूप में, ठीक है। और इंपॉर्टेंट है सीआईपी, कई तरह के क्वेश्चन जो है सीआईपी से पूछे जाते हैं। सेंट्रल इंस्टीट्यूट है, मतलब केंद्र सरकार का इंस्टीट्यूट है, तो ये भी ध्यान रख लीजिएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में निम्न में से किस सरकारी संगठन के द्वारा बुजुर्ग, दिव्यांग और बिस्तर पर पड़े जो बीमार व्यक्ति हैं उनके लिए विशेष सुविधा उपलब्ध कराने हेतु नई पहल शुरू की गई है? तो ध्यान रखिएगा, नई पहल जो शुरू की है बुजुर्गों, दिव्यांगों और जो बिस्तर में पड़े बीमार व्यक्ति हैं उनके लिए, इसने किया है UIDAI ने। किसने किया है? UIDAI ने, मतलब आधार जो बनाता है ना जो संस्था, उसी ने किया है। क्यों किया है? क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो जो आधार सुधार केंद्र है वहां तक नहीं जा सकते हैं, उनको यह सुविधा देने के लिए शुरू किया है। और आप सभी को पता है जब आधार में सुधार करवाना होता है तो एक आम इंसान की कैसी स्थिति होती है, काफ़ी ख़राब स्थिति हो जाती है। तो अब इसके लिए एक्स्ट्रा चार्ज भी किया जाएगा, तो ध्यान रखिएगा एक्स्ट्रा चार्ज किया जाएगा सात सौ रुपये, ये आपका सर्विस चार्ज होगा। प्लस आप जो भी चीज़ वहाँ पे चेंज कराते हैं, सपोज मान के चलिए आप डेमोग्राफिक चेंज कराते हैं, डेमोग्राफिक चेंज में क्या क्या आएगा तो ध्यान रखिएगा, जैसे आपका नाम हो गया, पता हो गया, जन्मतिथि, लिंग, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। क्या क्या? नाम, पता, जन्म तिथि मतलब कि डेट ऑफ बर्थ, और लिंग और मोबाइल नंबर, और इसके साथ ही साथ ईमेल आईडी। तो ये सभी चेंज कराने को बोलते हैं डेमोग्राफिक अपडेट। तो इसके लिए चार्ज किए जाएंगे कितने रुपए? तो इसके लिए अलग से चार्ज किए जाएंगे आपके पचास रुपये, ठीक है। और अगर हम लोग बात करते हैं आपका एक और अपडेट जिसको बोलते हैं बायोमेट्रिक अपडेट। ये बायोमेट्रिक अपडेट क्या क्या होता है? बायोमेट्रिक अपडेट में आपका होता है फोटो, फिंगरप्रिंट, क्योंकि फिंगरप्रिंट भी लेता है ना दसों उंगलियों का, और फिर आइरिस मतलब कि आँख का जो आइरिस है उसका भी स्कैनिंग होता है। तो इस तरह के चेंजेस कराने के लिए आपको देने पड़ेंगे सौ रुपये प्रति चेंज, ठीक है। तो इस तरह से आप चार्ज करेगा, और चार्ज लेकर भी चलिए सुविधा दे रहा है तो थोड़ी सी अच्छी बात है, क्योंकि UIDAI के तहत जो आधार बनता है उसमें चेंज कराना काफ़ी मुश्किल होता है, काफ़ी ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है। और ध्यान रखिए उनतीस सितंबर 2010 को पहली बार आधार कार्ड जारी किया गया था, उनतीस सितंबर 2010 को। और UIDAI का फुल फॉर्म क्या है? यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी, ठीक है। और ध्यान रखिएगा ये लीगल ट्रेडमार्क है, मतलब कि लीगली काम करता है। और ध्यान रखिएगा इसे अब जो है एक स्टेचुअरी बॉडी भी बना दिया गया है, ठीक है। और ये काम किसके अंडर में करता है? तो ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप लोगों से। ये काम करता है मीटी, मतलब ministry of electronics and information technology मंत्रालय जो है इसके अंतर्गत यह जो है काम करता है, ठीक है। और भारत सरकार के जो मीटी अभी के मीटी के जो मंत्री हैं, ठीक है, मीटी के मंत्री कौन है अभी? तो जो ये मीटी मंत्रालय है इसके अभी मंत्री हैं अनुराग ठाकुर, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश से जुड़ी निर्मला बुच का हाल ही में निधन हो गया। ये मध्य प्रदेश की पहली क्या थी? तो डीजीपी थी, मुख्य सचिव थी, लोकपाल थी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखिए ये मध्य प्रदेश की पहली मुख्य सचिव थी, मतलब कि आईएएस अधिकारी थी।
और ये जो है मध्य प्रदेश की पहली चीफ सेक्रेटरी मतलब कि मुख्य सचिव बनी थी। झारखंड के मुख्य सचिव अभी कौन है? सुखदेव सिंह, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। और एक आईएएस अधिकारी के लिए एक तरह का ये किसी राज्य में सबसे ऊंचा पद होता है, सबसे ऊंचा पद राज्य में होता है, ठीक है। और ऐसे अगर सेंट्रल में बात करें तो कैबिनेट सेक्रेटरी वगैरह जो है वो सबसे ऊंचे पद होते हैं, जैसे कोई विदेश मंत्रालय का सचिव है, ठीक है, तो वो सबसे ऊंचा पद है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, रूस यूक्रेन युद्ध के 500 दिन हो गए, ठीक है। इसमें रूस के जो है ज़्यादा तो नुकसान नहीं हुआ रूस का, लेकिन यूक्रेन का 9000 से भी ज़्यादा लोग मारे गए। हाल ही में युद्ध के दौरान जो है यूक्रेन की सबसे बड़ी बांध टूट गई। इस बांध का क्या नाम है? तो ध्यान रखिएगा, इस बांध का नाम है कखोवा डैम, कखोवका डैम, ठीक है। और ये यूक्रेन की सबसे बड़ी डैम थी, काफ़ी बड़ी क्षति यूक्रेन को हुई है। और ध्यान रखिएगा, इस डैम को टूटने से यूक्रेन का साथ ही साथ पूरे विश्व का सबसे बड़ा न्यूक्लियर परमाणु संयंत्र जपोरेजिया, जपोरेजिया, ठीक है, ये जो जपोरेजिया पावर प्लांट है, जो एक तरह का न्यूक्लियर पावर प्लांट है, इसको भी जो है काफ़ी नुकसान पहुंचा है, क्योंकि इसका जो कूलिंग होता था ये इसी डैम से होता था। तो अब इसके ऊपर भी सवालिया निशान खड़े हो गए हैं, क्योंकि एक न्यूक्लियर पावर प्लांट को कूलिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा वाटर की ज़रूरत होती है और ये जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। विक्टोरिया लेक कहाँ है? तो विक्टोरिया लेक अफ्रीका में है, आप सभी को पता ही होगा। नील नदी जो है ये इसी लेक से निकलती है। और जो करीवा डैम है, करीवा डैम जो है, ये Kariba dam water storage capacity के आधार पे, वाटर स्टोरेज कैपेसिटी के आधार पे विश्व का सबसे बड़ा डैम है, ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अब थोड़ा सा देख लेते हैं यूक्रेन के पड़ोसी देश के बारे में, क्योंकि यूक्रेन लगातार चर्चा में बना हुआ है, तो इससे क्वेश्चन पूछे जाने की सबसे ज़्यादा संभावना है। यूपीएससी तक में इससे क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो इसके पड़ोसी देश कौन कौन से हैं? Russia, Belarus, Poland, Slovakia, Hungary, फिर है माल्डोवा, रोमानिया। ध्यान रखिएगा इसके जस्ट बगल में है ब्लैक सी, और ब्लैक सी के बगल बगल में कौन कौन है? तो बुल्गारिया है, तुर्की है और जॉर्जिया, और साथ साथ इधर रोमानिया। और जो क्रीमिया है, क्रीमिया यहीं पे एक द्वीप है, क्रीमिया के ऊपर रूस का कब्जा है। तो ये पड़ोसी देश ध्यान रख लीजिएगा, यूक्रेन के पड़ोसी देश सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। और यूक्रेन लगातार चर्चा में भी बना हुआ है। जपोरेजिया सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट था, और आपका अभी जो डैम टूटा उसके बारे में मैंने आपको बता ही दिया। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है टैक्स की चोरी रोकने के लिए, ध्यान रखिएगा टैक्स की चोरी रखने के लिए जो राजस्व की कमी हो जाती है ना टैक्स के चोरी होने से, उसको रोकने के लिए धन शोधन कानून के अंतर्गत जीएसटीएन मतलब कि जीएसटी नेटवर्क को लाया जाएगा। इससे फायदा क्या होगा? इसकी जो जानकारी है वो ईडी को दी जाएगी, और ईडी को जानकारी मिलने के बाद कार्रवाई कैसा होता है किसी को बताने की आवश्यकता है नहीं, झारखंडियों को तो बताने की आवश्यकता ही नहीं है। डेली यहाँ पे ईडी का रेट चलता ही रहता है।
तो जीएसटीएन को भी अब ईडी के साथ सूचनाएं जो शेयर की जा सकती है। अब इससे क्या होगा कि ईडी भी जो है जीएसटी के ऊपर कार्रवाई की जाएगी। यदि कोई जीएसटी की चोरी करता है तो उसके ऊपर भी कार्रवाई की जा सकेगी धन शोधन कानून के अंतर्गत। और ये धन शोधन कानून बहुत ही यूजफुल कानून है। जो भी लोग टेररिस्ट वगैरह को सपोर्ट करते हैं या फिर बाहर पैसे भेजते हैं गलत तरीके से, मनी लॉन्ड्रिंग तरह करते हैं, हाँ, तो वो उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। और कार्रवाई कौन करेगा? ईडी करेगा। और अब जो है जितनी भी जानकारी है वो ईडी के साथ शेयर कर सकता है जीएसटीएन, मतलब कि जीएसटी नेटवर्क, ठीक है। जीएसटी नेटवर्क नेटवर्क जो है ना, इसके बाद सारे जीएसटी नेटवर्क का जो है पूरा इंफॉर्मेशन होता है, सारे जीएसटी नंबर का इंफॉर्मेशन होता है, जीएसटी नंबर किससे रजिस्टर्ड है, कौन उसमें ट्रांजेक्शन करता है, कितना ट्रांजेक्शन होता है, वो सारा कुछ इंफॉर्मेशन जीएसटीएन के पास रहता है, ठीक है। जीएसटी से संबंधित आर्टिकल कौन कौन सा है, तो एक है टू सेवेंटी नाइन ए और एक है two sixty nine A. Two seventy nine A क्या है? टू सेवेंटी नाइन है, इसमें जीएसटी काउंसिल की बात की गई है और जीएसटी से संबंधित निर्णय यही लेता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और टू सिक्सटी नाइन ए क्या है, तो टू सिक्सटी नाइन ए बताता है कि जीएसटी कहाँ पे लगाया जाएगा। यदि अंतर्राज्यीय व्यापार होता है तो जीएसटी कहाँ पे लगेगा, तो जहाँ पे ये जो सामान है वो बिकेगा, मान के लिए यहाँ पे उत्पादन हुआ सामान का, ठीक है, और यहाँ पर से ट्रांसपोर्ट करके हम लोग इसको यहाँ ले गए, तो यहाँ पे जो है जीएसटी लिया जाएगा, आ, सेवा कर लिया जाएगा, ठीक है, ना कि यहाँ पर से। तो ये ध्यान रखना है। और बात करते हैं अब आगे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है O N D C. O N D C बहुत ही यूनिक जो झारखंड गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव है, इसके तहत क्या किया जाएगा, तो ध्यान रखिएगा ओ एन डी सी के तहत होगा केंद्रीय कुटीर जो उद्योग निगम है, इसके सामान भी आप खरीद सकेंगे। कुटीर मतलब छोटे जो भी स्मॉल इंडस्ट्रीज होते हैं ना घरेलू स्तर पे, उसके भी सामान आप खरीद सकते हैं। इससे फायदा क्या होगा, जो छोटे व्यापारी हैं, एकदम छोटे एकदम छोटे जो किसान, मतलब किसान नहीं, हथकरघा बनाने वाले, हस्तशिल्प बनाने वाले या खादी के कपड़े बनाने वाले, इनसे भी आप सामान खरीद पाएंगे। क्या ये फ्लिपकार्ट और अमेजोन में पॉसिबल है? है, लेकिन उनको उतना तवज्जो नहीं दिया जाता। ओएनडीसी क्या करेगा ना, सबको बराबर का हक देगा अपने सामान बेचने के लिए, जिससे छोटे जो व्यापारी हैं, छोटे जो कामगार हैं, छोटे जो काश्तकार हैं, छोटे जो भी लोग काश्तकारी करते हैं या फिर हस्तशिल्प में अपना काम करते हैं या छोटे छोटे जो भी व्यापारी होते हैं, उनको भी मौका मिलेगा। फ्लिपकार्ट अमेजोन में ये पॉसिबल नहीं था, इसीलिए भारत सरकार ने जो है एक ई मार्केट प्लेस बनाया है ओएनडीसी के नाम से। इसको भी जानेंगे अच्छे से, लेकिन इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो ध्यान रखिए ये जो आपका केंद्रीय कुटीर उद्योग निगम है ये कपड़ा मंत्रालय के अधीन आता है, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कपड़ा मंत्रालय जो है भारत में रक्षा मंत्रालय, रेलवे मंत्रालय के बाद सबसे बड़ा रोजगार देने वाला जो है वो क्षेत्र है, सबसे ज़्यादा रोजगार दिया जाता है इसमें। हालांकि इसमें ध्यान रखिएगा कि प्राइवेट कंपनियां ज़्यादा हैं, तो प्राइवेट कंपनियों में भी लोगों को काम मिल पाता है, लेकिन इन प्राइवेट कंपनियों में बहुत से लोग काम करते हैं, ठीक है, लाखों लाख का लोग काम करते हैं। सूरत जैसे शहरों में, लुधियाना जैसे शहरों में कपड़ा जो व्यवसाय है वो काफ़ी फल फूल रहा है, ठीक है। और बांग्लादेश कपड़ा जो निर्माण है उसमें अभी कह सकते हैं एशिया का एक तरह से लीडर है। भारत से कपास खरीदता है बांग्लादेश और बांग्लादेश फिर खुद कपड़ा बना के पूरे विश्व में एक्सपोर्ट कर रहा है, यूएसए हो चाहे यूरोप हो, हर जगह एक्सपोर्ट कर रहा है बांग्लादेश, ठीक है। तो बांग्लादेश अभी कपड़ा मंत्रालय नहीं, कपड़ा निर्माण में जो है वो सबसे आगे चल रहा है। बात करते हैं थोड़ा सा ओएनडीसी के बारे में भी, क्योंकि ओएनडीसी को समझना इंपॉर्टेंट है। ओएनडीसी का फुल फॉर्म सबसे पहले क्या होता है? Open network for digital commerce, open network for digital commerce. और ध्यान रखिएगा इसको लॉन्च किया गया था इकतीस दिसंबर 2022 को, इकतीस दिसंबर 2022 को। लेकिन इसकी जो पायलट टेस्टिंग करने के लिए जो शहर हैं वो शहर चुने गए थे दिल्ली एनसीआर मतलब कि एक, बेंगलुरु दो, शिलोंग तीन, भोपाल चार और कोयम्बटूर पाँच। तो ये जो पांच स्थान है यहाँ पे जो है इसकी टेस्टिंग की गई, पायलट टेस्टिंग की गई, फिर इसको पूरे देश में लॉन्च कर दिया इकतीस दिसंबर 2022 को। और काफ़ी अच्छा ये काम कर रही है, सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कराती है शॉपिंग करने के लिए। किसी भी एक कंपनी को या फिर दो कंपनियों का सामान बेचने के लिए इसमें एनलिस्ट नहीं होता है। छोटे जो व्यापारी हैं, एमएसएमई उद्योग जो हैं, उनको भी सपोर्ट किया जाता है ओएनडीसी के अंतर्गत, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है बिहार जैविक कॉरिडोर योजना। जो बिहार जैविक कॉरिडोर योजना है ये बिहार ये कितने जिलों में चलाया जा रहा है? थोड़ा सा मतलब कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए है ना क्योंकि बिहार जो क्या है, झारखंड का पड़ोसी है, और झारखंड के पड़ोसी हो या फिर भारत के पड़ोसी हो, दोनों से क्वेश्चन कई बार जो है झारखंड के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा ये जो बिहार जैविक कॉरिडोर है क्या, ये जो बिहार जैविक कॉरिडोर क्या है ना कि इसके तहत जो गंगा नदी है, गंगा नदी बह रही है, इसके किनारे किनारे जो क्षेत्र हैं उनमें ऑर्गेनिक खेती करने के लिए लोगों को प्रमोट किया जाएगा। ऑर्गेनिक खेती करने के लिए लोगों को प्रमोट किया जाएगा, जिससे वहाँ पे लोगों को फ़ायदा ज़्यादा हो, किसानी के लिए एक अपॉर्चुनिटी मिले और लोग जो है अपना व्यापार कृषि के क्षेत्र में बढ़ा सके। इसलिए जो है ये बिहार जैविक कॉरिडोर की शुरुआत की गई है वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार के द्वारा। और ध्यान रखिएगा ये जो टोटल, ये जो आपका योजना है ये तेरह जिलों में चलाया जा रहा है, तेरह जिलों में चलाया जा रहा है। और ध्यान रखिएगा इस तरह के कॉरिडोर में अगर आप खेती करते हैं तो प्रति एकड़ ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये, ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति एकड़ बिहार सरकार आपको देगी, और जिससे जो है आप अपना जो खेती है उसको और अच्छे तरीके से कर पाएंगे, ठीक है। और इसके लिए ध्यान रखिएगा सेंट्रल गवर्नमेंट एक योजना भी चलाती है ऑर्गेनिक जो खेती है उसको बढ़ावा देने के लिए। उस योजना का नाम है national programme, national programme on organic production, organic production, national programme on organic production. इसका मेन टारगेट क्या है? तो देश में ऑर्गेनिक खेती को बढ़ावा देना ही इसका सबसे मेन टारगेट है, तो ये भी ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। और ये कॉरिडोर किस किनारे, किस नदी किनारे बनाया जा रहा है? तो गंगा नदी के किनारे बनाया जा रहा है, ये भी ध्यान रखेंगे। 2025 तक इसको चलाया जाएगा।
अब चलिए बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट स्टार्टअप जो स्पेस से जुड़े हुए हैं, अंतरिक्ष क्षेत्र से जुड़े हुए हैं भारत के। तो ध्यान रखिएगा, बेंगलुरु की कंपनी है पिक्सल, चेन्नई की कंपनी है अग्निकुल कॉस्मोस, हैदराबाद की कंपनी है स्काई रूट एरोस्पेस और मुंबई की कंपनी है मनस्तु। ठीक है, ये चार जो स्पेस कंपनियां हैं ये भारत में बहुत अच्छे काम कर रही है, ध्यान रखिएगा। ये सभी अंतरिक्ष क्षेत्र से जुड़े हुई कंपनियां हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है कि जैसे अग्निकुल कॉस्मोस किस क्षेत्र में अपना काम करती है, जैसे स्काई रूट एरोस्पेस, इसके भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये आपको स्टार्टअप ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट स्टार्टअप है जो इंडिया में स्पेस के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीके से जो है हमारा जो आज का करंट अफेयर सेशन है वो समाप्त हो गया। मिलेंगे अगले करंट अफेयर सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।